शर्मनाक हार के बाद पाकिस्तानी ड्रेसिंग रूम में मचा बवाल,बाबर आजम हुए गुस्से से आग बबूला, बीच वर्ल्ड कप कप्तानी से देंगे इस्तीफा। ड्रेसिंग रूम में धर्म का प्रचार करना पड़ा पाकिस्तानी टीम को भारी, मैच से पहले लिखी जा चुकी थी पाकिस्तान के बर्बादी की कहानी। babarazam हो गए हैं डिप्रेशन का शिकार, कोच मिकी आर्थर पर भी उठे कई सवाल, कौन है पाकिस्तान के बर्बादी का असली गुनहगार। कंगारुओं के खिलाफ शर्मनाक हार के बाद पूरी रात पाकिस्तानी ड्रेसिंग रूम में डब्ल्यूडब्ल्यूई का जंग देखने को मिला। हार के बाद babarazam गुस्से से लाल पीला हो गए थे और ड्रेसिंग रूम में जाकर हर एक खिलाड़ी के ऊपर अपनी भड़ास निकाली थी। babarazam ने पहले गेंदबाजों की क्लास लगानी शुरू किए। हारिस के खिलाफ बाबर का गुस्सा देखने लायक था। कुछ खिलाड़ी babarazam पर पलटवार करते हुए कहना चाहते थे कि आखिर आपने क्या किया, कितना रन बनाए, मगर बाबर के गुस्से के आगे सबकी बोलती बंद हो गई। जो पाकिस्तानी टीम इसके पहले ड्रेसिंग रूम में अपने धर्म के प्रचार में लगा हुआ करती थी, मोहम्मद रिजवान दिन में पाँच बार ड्रेसिंग रूम में नमाज पढ़ा करते थे, उसी ड्रेसिंग रूम में पाकिस्तान के हार के बाद बीती रात मातम छा गया था। मोहम्मद रिजवान जो मैच जीतने के बाद मैदान में ही नमाज पढ़ने लगते थे, वही मोहम्मद रिजवान अब ड्रेसिंग रूम के एक कोने में बैठ के रोते हुए नजर आ रहे थे। पाकिस्तानी टीम का हर एक खिलाड़ी एक दूसरे को हार का गुनहगार ठहरा रहा था। babarazam अपने खिलाड़ियों को अगले मैच के लिए मोटिवेट करने के बजाय सभी खिलाड़ियों के ऊपर अपना गुस्सा निकाल रहे थे। कंगारुओं के खिलाफ शर्मनाक हार के बाद babarazam ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान क्या कुछ कहा जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में बवाल मच गया, उस पर भी आएंगे, लेकिन उसके पहले आप लोग जानिए पाकिस्तानी कोच मिकी आर्थर babarazam पर क्यों भड़क गए। जब babarazam ड्रेसिंग रूम में खिलाड़ियों के ऊपर अपनी भड़ास निकाल रहे थे, तभी कोच ने बाबर को ही लपेटे में लेते हुए बाबर की क्लास लेनी शुरू कर दी थी। गुस्से से लाल पीले कोच ने बाबर से कहा, आप पाकिस्तानी टीम के कप्तान हैं, आपके ऊपर पूरी जिम्मेदारी है पूरी टीम को कैसे एकजुट किया जाए। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आपकी कप्तानी बहुत ही ज़्यादा ख़राब रही, आपकी कप्तानी में कोई एग्रेशन ही नहीं नज़र आया। गेंदबाज जब मैदान पर सिंपल कैच छोड़ रहे थे तो आपको उनके पास जाकर उन्हें डांटने की बजाय उन्हें मोटिवेट करना था ताकि दोबारा कैच ना छोड़े वो, मगर आपने अपनी कप्तानी के दौरान ऐसा नहीं किया और आपके खिलाड़ियों ने पूरे मैच के दौरान पाँच से छः आसान कैच ड्रॉप कर दिया। कौन से गेंदबाज से कब गेंदबाजी करानी थी, इसमें भी आप फेल रहे। आपके ऊपर पूरी पाकिस्तान की बैटिंग निर्भर करती है। अच्छी शुरुआत मिलने के बावजूद भी आप बल्लेबाजी से पूरी तरह से फ्लॉप साबित हुए। जिस मैच में आपसे सबसे ज़्यादा उम्मीदें होती है, जिस बड़े मैच में आपसे सबसे ज़्यादा उम्मीदें होती है, उसी मैच में आप फ्लॉप साबित हो जाते हैं। आपको मैच फिनिश करके आना था, रन बनाना था, मगर आपने तो कंगारुओं के सामने आसानी से हथियार डाल दिए। हो सके तो ड्रेसिंग रूम में खिलाड़ियों के ऊपर अपना गुस्सा मत निकालिएगा।
पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटरों ने तो babarazam के साथ साथ कोच को भी हार का जिम्मेदार ठहरा दिया। उनका कहना है कि मिकी आर्थर का क्या भूमिका होनी चाहिए, उन्हें खुद भी नहीं मालूम है। कोच को भी हार की जिम्मेदारी लेनी चाहिए कप्तान babarazam के साथ साथ। babarazam ने शर्मनाक हार के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि देखिए, जब आप वार्नर जैसे बल्लेबाज का आसान सा कैच छोड़ देंगे तो आप कभी मैच नहीं जीत सकते। हमारे खिलाड़ियों ने आज काफ़ी ज़्यादा खराब प्रदर्शन किया। जिस गेंदबाज से हमें सबसे ज़्यादा उम्मीदें थी, उसी ने सबसे ज़्यादा हमें निराश किया। ऑस्ट्रेलिया हमसे हर एक मामले में हमसे आगे रही, इसी वजह से उन्हें जीत नसीब हुई और हमें हार नसीब हुई।